वालकम अगेन और हम बात कर रहे हैं शुगर प्रिशन्ट की और जिनकी गुर्दों में प्रोब्लम है उन दोनों की यानिके डाइबिटीस और किड्नी आज हमारा टॉपिक यह है और एवरी फ्राइडे हमारे साथ प्रफेसर डॉक्तर हकीम असकरी साब होते हैं उनसे बात कर और सीजन वाइस फल भी जो हमारे लिए बैतर हो हर परसुन के लिए जिसमें मारा अम्यून सिस्टम भी स्ट्रॉंग हो लेकिन ऐसी चीजों हम इजियस्ट बना भी ले और खा भी ले अब सीजन में चल रहा है मैंगो तो आप क्या कहते हैं किसले मैंगो है अभी कहरी का मौ है माजूर खीया है कहरी को बढी कर लिजये शीक है उसके चिलिका बड़ें कर लिगे और उसको ग्रॉंग कर लिजये और उसको ग्राइंड कर लिजए है कुरॉंगरी कारने के बाद उसे घ् 자ामिग कि धुड़ कीजिए रिगरी चीनि रइसे है certain वाधिया अभी जाले ऑर फ्रस्व में थौड साल भी डाल लेते हैं तो वो एक वाकादा ऐसी बेहतरी चटनी टाइप बन जाती है अगर इसको आप पानी मिला कर पिये हैं तो यह बहुत बहुत स्थावगां भी बात करें करते हैं तो यह वह पानी उने लगे का भी पानी नहिक नहीं ती ऐा है कुझ क कॉलरा उसका बहतरीन यह इलाज है मौझूद है और इसको अगर चटनी बना के रख लें आप बाजरे की रोटी से जौ के रोटी से या चने की मकरी का अटा बेसन की रोटी आयायायाया उसके जरी उसके साथ आप खाएं साथ नसी पीएं और मक्षन थोड़ा सा बेस रोटी लगा लेबारा अवाए दो आ यह वी आपका रहेगा अफ़ इस मौश्म में आम के साथ रूटी भी खाते हैं और तो साथ-पैयाज कारे होते हैं रोटी खाते हैं आम के साथ प्याज पॉदीना औगारा और शंव लच्टी भी रखते हैं और जिइतनी ये साधी होती रहती जिया जिया बिलकुल बिलकुल तो यह तो एक अच्छी रेसेपी मैंने आपको बताई है कि यह आप इस्तमाल करें और इस मौसम से लुट फंदोज भी हों बिलकुल देखे मौसम यह बरसात भी आरी है बारिशें भी होंगी और बीमारिया मुखलिप फैलती है बिलकुल होड़ी दीदिया यह इसके खाने से वफिर खुन पैदा होता है बिलकुट ठीक है और इससे लोग करते जी मोटा हो जाते हैं यह नहींबखे नहीं प्लोड यह ऐसा नहीं होता आम के साथ ज़ suscars और आम को आवी नहीं कि जिनाब आगर जितना मर्जी आम खा लिए यह आम आपको डैजस्ट भी कर जाता है और इसी तरीके से एक और भी एक मौजू पर बात हो रही थी सबी कह रही थी कि आप कुछ एक प्रोग्राम शुरू होने से पहले बड़ी च्छी बात कर रही थी वह दुबारा से कीजिए हाई ला मैं भूल गए क्या बात कर रही थी मैं जेन से निकल गया कुछ बात कह एए बत इंप्रटेंट बात कही थी आगए अब थोड़ी सेकंड के अब थोड़ी सब्सक्राइब आजए का इस अधितनी बतारा था कि देखे जो ति नबी है तरीका नभी का इस अधिया में और उन्होंने वाकादा अपने अद्वार में जो है वो लोगों को वो चीजें बताई कि किस क्या क्या चीजें इस्तमाल करनी चाहिए और जो तिब नभी आई ये वो तमाम अंभिया के जो थी तिब उसका निचोड लेकर आई तो वो बार और आपका नभी अकरीम अब सल्लेलाहिलाहिलावालेवसल्म की घजाओं के और उनकी मरगूब तरीन चीजें थी उनके बारे में आप पढ़ा कीजे पता लगे कि आप ने क्या क्या हदायत दी हैं और किन-किन घजाओं को इस्तमाल करने का आपको तारिफ की है कि यह यह इस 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 तो बिलकुल बिलकुल सभी सल्लेबी। शल्ज्जम कि आपकी पनुरूब्व घजाओं में थी और इस तेरीके से सिर्का का इस्तमाल किया जाएं यह मौसम ज़ अब बर्साइ का शुरूर है यह आप सिर्का इस्तमाल करें मौसम में प्याज BE हुआ सा सिर्का और का दीने में डाल कि तो यह चीजे ऐसी हैं कि जो हम छोड चुके और हम आगे हैं stay food की तरफ हम आगे हैं जक फूट की तरफ जस्थ अ कुछताय है कि जनब आप यहनि शूगर के मरीद को कहा जाता है यह दिल के मरीद को कहा जाता है कि चिकनाई नह खौताया या आप कुकी से इस्तमाल करें बिस्किट खाएं आप जिनाब बंद अब वही बता बैकरी में क्या बिचारे कैसे बनाते होंगे इतर से चुए दोड़ हैं वही करीब वाश्रूम हैं मैंने आखों से देखा ये सब वीडियो में भी होता है उसी से वह अफकोर जी कि बड़ी याद मुझे आजयते हैं लेकि आपनी बात चल रही थी तो मुझे अच्छा नहीं लगा इंट्रॉप्शन करना तो हम लोगों को ना एक दिल कर रहा होता है कि यार जब हम लोग कोई बीमारी में मुपतला हो जाते हैं डायलेसिस में या शुगर में तो दिल कह रहा है यार अफकोर्स पिर वो डॉक्र्ट साब ने सही का कि जैसा सोचोगे वैसा ही होगा आप लेकिते हैं जैसा तुम गुमा करोगे वैसा ही मिलेगा अगर आप यह समझे कि कुछ नहीं होगा खाना खाते वक्त हमेशा ही याद रखिए नाज़िए यह गिज़ा जिसक्त आप खारे देरी होती है यह जुबान आपको रस्ते दिखारी होती है यह जुबान से आपके मुझ से इल्म जड़ रहा होता है इस जुबान से आदमी बहुत सारी अपने लिए मसीबते भी पाल लेता है इस जुबान के जरीए और बीमारिया भी पालता है इस जुबाती है कि जब जो निम्तों को शुकर अदा करना चाहिए भी और फिर जो निम्ते आपने आपने पाबंदिया लगा दिया जाती है मुछिफ वो नाजास पाबंदिया होती है कुछ चीज़ा ऐसी होती है वाकरी नुकसान जो इसको बता देते हैं कि वही यह कुछ रसे तक ना खाएं यह नहीं कहते है कि जनाब आप आपने सारी जिनदेगीह नहीं खाला this तो ये सारी जिन्देगी की पाबंदी जो होती है ये इन्सान के लिए बड़ी अजयतनाक होती है और जिस तरह कहा गया कि कोई घ्रिजा खाते हैं अगर आप महसूस करें कि जिना मैं इससे बेमार हो जाएंगा तो यकिनन बेमार हो जाएंगा अच्छा वह आप एक अच्छी आप हरी चटनी बनाते हैं और कैरी भी है वह जिसके अंदर आपने डनी ऐप दीन और करी पता और वह भी हमने ब्रेक में भी बाब देते हैं सवान जना और इसके इलावा इसके अंदर अनार दाना आपके लेसन एक अदद हरी मिर्श भी नुकसान विटमिन सी प्रोवाइट करती है उसके बीज वगर आप निकाल ले तो ये आप अपनी चटनी सिल पर एक दो तीन लेसन के जवेबी है अब उसमें क्या मज़गी ये ए जीरा भी डलाओ सफ़ेज जीरा कितना फाइदे माईधी ज़ाओ किया कहते है इस सारा जरी जीरा या उस पे हलकी सी कलॉंजी कि ठीक है वो पी पे लगा सकते है रोटी पे आप ऐसी रोटी भी बड़े मज़ी की बनते है बलकुल सौंफ की रोटी आप लंगर में देखें आप लोटी जीरा आती है नान में आते हैं बनाते हैं बलकुल तो इसे बहुत सारे चीजें हैं जो आप अपसमें इस्तमाल कर सकते हैं अगर आप अजवाइन का थोड़ा सा चिड़काओ कर लें और इसी तरीक से अपना आप सूजी की रोटी बना ले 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 जोगए जवा अज़्य को अपनी बना बना या करती ती हैं अ मैं समझे कतलिया बड़े बड़े दिन आती दें शब्राथ शब्राथ अबरायत और बड़े जितने भी ऐसे दिन आती तो मिठे में सूजी का जो यह का घलवा एक बनता था उसके बद अज़को एक बड़े से परात या करने की कोई जरत नहीं है, वो कई कई हफते चलता था वो टिकियां बॉर्टल में डालके, प्रिशे के बड़न में चलता था बहुत बाहिए हुआ जी उसमे को जिए इसे पहे हैं शुगर पेशिंट के लिए बाहिए है और को नाजिन को बहुत चलता था बाहिए पाएद जि पांजरा कपत्ते ले दीजिए झोड़े से और फैसल पॉदिना, करी पता, ये भी आप लीजिए के लेजिए और दार च्विनी का एक डीयड़ उच का टुक्डा, अदर का एक डीयड़ इंच का टुक्डा ये और इसमें अगर गुर्ा डाल लीजे थोड़ा सा तो इसको चार पांच कप कावा बना कर सुबा नहार दुपहर शाम तीन से चार मरतबा तीन तीन गंटे के बाद आप इस्तमाल करें तो आपको खुद अन्दाज़ा हो जाएगा कि ये तमामी मिराज की एक नुस्खा है जो स्किन डिजीस के लिए भी है शुगर मरीजों के लिए भी है किड्नी पेशिंस के लिए है और वैसे भी कुछ अगर नहीं भी बिमार अगर ये दिन आप महीने में दो-चार मरतबा इसका इसका इस्तमाल करने तो आपको फोड़े पुंसियां जो चेरे पे निकलाते हैं उससे भी बच जाते हैं और किसी किसम का एकजिमा उगरा हो तो अससे भी बाहना है पहले ही होता था कि हम लोग बट कडवी सी दवा आती थी और इसको पानी में जब एक स्पून डेते थे तो बहुत कडवी सी अगर जहां और हम इसलिए पीते थे कि हमारे अंदर जितनी भी टॉक्सिन अलिमेंट है वो निकल जाए उसमें नीम है चरायता शातरा मुंडी यह बहुत कडवी चीजे हैं और यह जह है खुन को साफ भी करते हैं करेले का को रेसिपी बताएं रोक सब आप बहुत जीनियस हैं करेला जो है वो हमारे लिए हम उसको सबजी के तौर पर जो इस्तमाल करेला जो है वो तो बहुत जबरदस चीज है करेले को लोग इस्तमाल को पकाने से पहले करेले को इस तरह उसको पहले तो छिलका उतार लेते हैं फिर उसके बाद उस पर नमक लगाते हैं नमक लगा के उसको निचोड़ते हैं तो इस बिचारे करेले में क्या रहा जाता है एक करेले भीह डाल दिगा और डाले जो लाज़Edा जो करेले गडाथ है और किरेले के करवाद फोडम चायती है अब उस करेले में ऋचार मसाला डालते हैं मेती दान, कलओनजी और राइ उर्बो भी निदाना बटी दना वी राई राई और धन्स भी आचार मसाला भीड़ा होता है, जो चार पीदल्ट है और कीरी नहीं का है, नहींचा मौसम यह कमारी का कूछ कि एक कमारी ढाल साथ jest और इन मौसम करेया किया रहता है जब आप करेला जैले कीरिये पकाएंगे और ढाता झाला चैसे रिए जा 105 तो करेशे जाया। एक विर जाद है लिए प्रज़े मौसम कई तुम देलिए जो जो है जो ओर होका मरिदों के लिए बिड़ी का इस्तमाल होता है। अच्छी ओम्रेमेडी जो होती है। अवरेंडेश की बात होती हैं। चीज तो हमारे पर अवला है। लेकिन हम लोगों को इसका यूज नहीं मालू है। मको का जैसे आन बताया है अरक का चासनी अरक जिरा और के उडिना और धौताइ आपका इंकालता है बार शाम पीच सकते हैं इससे जिसम का वर्म उतरता है बाद भी खवातीन मोटी जो है यानि वजन इतना जादा निहीं जिसम कोला होता है जिसम बादी जिसम कहा जाता है अच्छा मैं आप चुके प्रोग्राम का वक्त की नगार को देखते हुए ना मैं कुछ आहम चीजे मै नाजरीन को बताता हूं कर नाजरीन में मेरा मतब जो है वो गुलिस्तान जहुशार और राशन जाहर सरोड या राशित मिझनास रोड और तरसी तरफ चानिक मैं बलॉक टैन ए यह गलेमर मौल का मैं बैटता हूँ मैं गलैमर वाल लासानिया रेस्टरंट के पास एक मॉबाइल मॉल है वहां मैं बैटता हूँ आज कल मैं तकरीबन रोजाना बैट रहा हूँ बकराई तक जो है मेरा ऐसे क्योंकि लोग दूर दराज राज राकों से आ रहे हैं तो पहले मैं इतवार मंगल को मेरा मरीजों का था दिन तो अब मैं रोजाना बैट रहा हूँ और एक और चीज़ यह है कि मैंने तमाम चीज़ों में खास तौर पर इस महंगाई के दौर में लोग चीज़े महंगी कर रहे हैं और मैंने लोगों के लिए डिसकाउंट रख दिया है अच्छी बात है मैं मैंने 500 कर दिया है और तमाम अधवियात में खसूसी तौर पर डिसकाउंट दे रहा हूं ताके इस बखराई से पहले पहले आप अपने आपको कमस्की इस काबिल कर लें कि बखराई को इज्वाई कर सके अच्छी बात है ना कि आप में फेवर दे रहे हैं और पिछले दिन तो इन्हों ने एक पता नि कौन से दिन मुनल का कि विदाउट एनी फी इस दिन आ जाएं तो हम आपको चेक अप करेंगे तिक हैं आपको मैजिसन दी जाती है प्रॉपर टाइम दिया जाता है आपसे बात कि मैंने देगा दोक्र सब प्रॉपर परिशन को यह नहीं कि आप पाओ आपाओ ऐसे नहीं प्रॉपर को सुनते हैं उनकी बात उनको क्या प्रॉब्लम है दिसकुस इस लॉंग टाइम कि आपको ताइम देगा जाता है बड़ी तकलीफ दर्द के साथ बड़ी आसरे के साथ आपके पास आता है मसीहा के दर्वाजे पर अगर वह वापस जो पेड्यान क्या चोग वोते हैं अएं को मैं उनका हां का अधा करता हूं उनके इसे होता है मैं उनके लिए मदद सुरूर करता हूँ ताकह अदवियात में जतना決ा डिसकौंट होसा लिए बлет भी देगा पास मुरेद्श को बिलकूर Corks एनको पब वियादों में इस Lanne अपने टाइम को मैनेज़ करके डिफेंड इसलामबाद लहोर वहां पर भी जाते हैं अपने पेश्टेंट्स को देखने के लिए जो बहुत है कि यह नहीं आपाते हैं तो यह इनका एक सिस्टम बनता है कि यह कुछ एक दे मुकरर करते हैं मन्त में पर यह विजिट करने भी अगर आप लोगों के साथ वैसे तो अब तो बहुत एजिएस्ट हो गया वर्टसप पर भी आप इनके साथ कॉडिनेट करके फून पर अपनी तमाम जो है बाते हैं से शेयर कर सकते हैं कि आपको क्या प्रोब्लम है तो यह कनेक्टिविटी भी बहुत एजिएस्ट हो एपन हम डिलिवरी कर रहे हैं फ्री हम डिलिवरी है हमारी इस रफ इस एद तक क्योंकि अजिए तमाम चीजे इतनी महंगाई हो गए कि डिलिवरी करना भी बड़ा मुश्किल हो रहा है लेकर लोगों के लिए पिर भी अपनी तरफ से तो जितना भी हो सकते है आप आसानियों का अच्छा इद आरही है जाते जाते मैं चाहूंगी कि अभी है आइफ जस तेन मिलिट्स तो मैं कहूंगी ब्यूटी जरा हर किसी को चाहिए ना तो मैं चाहरी हो वो जो आपका एक बॉटल्स में होती है जी इस पर अगर आप चाहते हैं कि आप बहुत फ्रेश नजर आएं बीटी आपके इनेंसोर बीमारी भी कवरें तो ये प्रोडेक्ट इनकी बड़ी अच्छा इना जी वॉल्टलैट स्प्रेय है और इसमें मैता थेयौन और वाटमन सी शामिल है और ये दुनिया का पहला एक ओरल मैता थेयौन है जो के आप जिसको स्टिप लेते हैं जुबा को नौरिश करती है जिगर की तमाम प्रॉब्लम्स को सॉल्फ करती है जिगर से फासित खुन को खत्म कर पैदा होना बंद कर देती है और आपका फ्रेश बिलट जो है वो पैदा होने शुरू जाता है जिगर के जो सुदे हैं जिगर की जो प्रॉब्लम्स हैं वो उसको खत भापी बारिफाइव मदने देखा हैं विए पज़ाँ अच्छा होना चाहती हैं। उप्षफिय कोंपलेकशन अच्छा हो जाएगा। इसंश फीर कोंपलेक्श अच्छा हो जाएगा। वर्टिनिंग टेबलेट्स और यह कोर्स है कि हम देते हैं वर्टिन के लिए यहारा एप जो आप को साथ में इस्तमाल करें जो आप पूरी एक प्रूरा कथा पैकेज बनाएं तो इसके लिए प्रूरा कॉश्छ भी पिर इसकाउंट भी दे रहें बिए तो यह जे ने प्रू जो कि अज़कर सेख़ कियोंकि छोगोंकि मेरी असकरी मेजिक करीम, इसकी खिमत 18 000 रुपई है लेकिन इस्पेशल डिसकाउंट प्थाउंट है? मैंने इस्पेशल डिसकाउंट रखा हुआ है और 15 000 रुप तीन हजार का खास तरप डिसकाउंट है यह फ़र के साथ यह बड़ी बात हैं कि यह ऐसे नहीं कि मैंने किया और आप नहीं आया तो मैरा क्या ऐसर नहीं है डोकसभ शायरटी के साहथ आपको पूरा चाहिए और यह रिजल्ट सौफ इसद है बनी बैड गारंटी है इनकी की तो इसी तरह जो है दा हमारा असकरी ग्री असकरी ग्रीन जो है वो 22,000 फाइटोन इसमें निट्रिशन मौझूद है यानि दुनिया का बेहतेरिन ये ऐसा दवा है असकरी ग्रीन जो के जिसमें 141 कंपोनेंट हैं जो के आपको यानि खाने वाला शख्स जो है वो किसी भी मर्स में मुबतला हो नकाहत कमजोरी कुछ पड़ते हैं जोडों में हड़ियों में आवाज आशन हो जाता है जिसमानी कमजोरी हो जाती है जो शूगर के मरीज हैं उनको भी देते हैं हार्ट पेशन्ट पीस को इसक्तमाल करते हैं और इसी तरीके से जो मुख्लिफ जहनी तोर पर लोगों के मेमोरी लॉस होती है जो हो पैकम्तिण करते है भी जो सबक्तिव हो जाते हैं जो करते हैं जो मुड़े लोगों के लिए ये निमत-ए घुदावन्दी है जो तो तो निमत-ए ख़दावन्दी जया है लुंकर में जो जो मैं झाल-चलना। बड़ा ने बड़ा ऑच्ग बड़ाउंटा हु आपे में आदमी का कदम कही रखता है है आया लडगमगा जाटाया लगाजा तो उस चीज को बहगाता तौर पर आपको को गहें दोड़ा नहीं आए आज आज़ को पता है मेरी सिस्टर कैनेडा गेंगे ना मैंने उनको वो दिया गिफ्ट के थोड़ पर अच्छा मैंने का आप ट्राइवल कर रहे हो आपको अला ने करें कि वो यहां से जब गई थी तो थोड़ा सब फीवर हो गया ना फिर दुबारा वो तो मैंने का कि यह अपने यहां लगाना है और अगर एक इतना से पानी में द मैं तो इस बोड़ा वा खलती से आप में डाल दिया था में अच्छा में बगएर इसके मेरे बॉटल्स हो गई ना आई डॉप भी मेरे बैंक में ती और वो तो बे दिहानी में कहीं डाल ती अब जब डल गया तो मिर्स जोर से लगी ना वो थोड़ी दिर के लिए थोड़ अच्छा से उसके बद मैंने कहा हरी महां बहुत अच्छा नजर आ रहा है मुझे हाँ बिलकु बिलकु आज शायद साफ हो जाती है और यह है कि कान में दर्द हो कान में लगा लिए नाक में प्रबलम हो को दाना और निकला हो या नाक का गोश्ट है वो आपका बढ़ा हो अच्छा से लोगों के नाक का गोश्ट में स्वैलिंग हो जाती है वर्म हो जाता है जिससे उनका नाक बंद हो जाता है और वो खुटे शुटे शुटे फिर उसका रिक्मेंट डॉक्टर्स यह करते हैं कि इसका उपरेशन होना चाहिए ऑपरेशन के बावजूद भी उसक अच्छा मसले होका लिक्त इसका नाक प्रका तो जो था जो सी जुटे आए और उसका प्रेशन को नाक बंद रागारेशन के लिए जिन दोते है और मरीड जोड़ Our नाक के लिए जाता है तो जड़ाएं के जोड़ाएं तो जोड़ा के नाक तो सब्सी बाइक नाक नख भी और चंद सेकेंडों के बाद आप इसकदर फ्रेश महसुस करेंगे कि उसमें जिस वत नजला हो रहा होता है जिसमें लगा के नाट पर चंद लवों के बाद भाद फ्राफ नाट फॉर ख़ता है यह अमरजनंसी चीज़ है अो ड्राइघ खांसी ती मेरी सिस्टर को, मैंने का लिधी आप यह दोगुड पी लिजए है लेजी है – जो पी नहीं बार वर भार खांसी तीर को और यह रिखेजा भूट बार जाएब। और उनोंने पिया तो उनों की खासी जो है वो रुक गई अच्छा बात करें एक ये एक ये आप कुछ बताना चारे थे ये तो डिवाइसिज वो डिवाइसिज हैं जिस जो मैं जिस से पेशन्स को सर्च करता हूं यानि चेक अप भी करता हूं और उनको ट्रीटमेंट भी देता हूं और ये ये नाज़ें ये एक जो है ये हमारा मैं आपको दिखाता हूं इसके बाल आपने ना मुझे ये मैस्कुलन और ये फैमिनन जो है ना ये दोनों बताने और शूगर पे जिनको जखम होदा जाते उस कि इसके बाड़ी का जो है प्रॉडी को डिएग्ट लेते हैं और इससे ट्रीटमेंट भी देते हो लाहता है ये अगे आप पॉइंट्स को नोट कर लेते हैं और ये पूरी बॉड़ी का ये देखिए एकोपंचियर तरीका इलाज तकरीबन पांच हाजार साल पुराना है चाइना का तरीका इलाज है देखिए उन्होंने भी रिसर्च की है और ये नभी करीम ने फर्माया आपने कहा कि आपने कहा कि करती है आपको सुयां लगवाने की जरूरत नहीं है जैसे को पंच्छ में होती थी अब ये इससे हम इलाज कर देते हैं मोड़ी आसानी से और ये है हमारा बी-पी-कॉम का तालुक क्या है ये बलड सर्कुलेशन को नॉर्मल करता है ब्रेंस दिमाग पे लगाते हैं तो ये ये बी बड़ जदीद डिवाइस है ये हम इसको बाकादा ये देखे नाजीन इसमें बाकादा लिजर शलती है जैसे दे फिंगर टच कहते है तो रेट इसमें बलाइट इस आज सर डाले में इसक्रीप लगाते हैं तो ये अपनी जगा पर बाकादा तो ये काप करती है बार सम्गाते हैं और इसको अगर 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 ने गरीज देखें कुछ लोगों को शुगर वाले जो ते हो डरते हैं कि अब कहीं चोट ना लग जाए और रख मगय तो आप इसके बारे बताएं ये है फैमिनाइन और मस्कुलाइन ये शुगर कमरीज उकिल जिन को गैंगर पुरिजिसरम पर लगा लेम और इसी तरीके से पाइल्ड वगारा मेह भी चाहिए अधर भास ताइसाफ के में इन ये है ये खवातीन को लैकॉरिया हो जाता है लैकॉरियासे इंफेक्शन हो जाता है ये विजालन इंफेक्शन उस gebार्शन उन्फेक्शन को खत्म करती है और जो है वो ढूरमल कर देती है तो को भी और कंशी कोषिए को कवाड़ करती है यह जो हमारा प्रटेक्ट है यह देखे नाजिए यह चान्दी की गोलिया है जानि है चान्दी इस पर वर्क चड़ा हुआ है और लेकर सोना और चान्दी दाते हैं और नाजरीन बाती है यह दुनिया की बेहतें दुनिया की बेहतें जो है जिसमें हर्बल शामिल है इसमें अमबर मुश्च जाफरान जुन बदिस्तर वगयरा जवरात हैं और जिसमें नीलम पुकराज लाल बदक्षा डाइमन्ड सच्यमोती और बरजान अकीक सदफ यह उन लोगों के लिए हैं जो अज़वाजी मामलात में नाकाम हो जाते हैं जो बेहुलादी का शिकार होते हैं अफ़ाश नसल से महरूम रहते हैं उन लोगों के लिए उन खावतिन और अज़रात के लिए यह जबरदस्त एक हमारा नुस्खा है जो के खांदानी अद्वियात से बना हुआ है नाज़िन वक्त के के बहुत सिर्फ आखरी चंद लमे हैं मैं आपको ये बता ज़ेता हूं देखी ड़ी मेरी इसकंड मॉबाइल पर मुसलसल कॉल और और चारभी के बाद आप मुझे कॉल कर ले तो मैं आपको तो इन्शाला बेतिन मश्वर दो से चार के दर्मियन में आपको मशावरत दूगा पाती है ये जिसम अल्ला की निमत है अमानत है और इसको इस्तमाल कीजे अल्ला के हुकम के मताबिक अल्ला ने जो निजाम मुरतब किया है इन्सानों की से बका के लिए और नबिया करीम स्वीरत पर आप अमल कीजे तो यकीन मानिए दुनिया और आखरत आपकी जन्नत बन जाएगी और आप अपने अलाद को अपने आने वारी नसल की बका और फला के लिए आप उनको तिब्बे नवी और मेरे रब के दिये हुए पेगमात पर अमल करें इन्शालला आप दुनिया और आखरत में सुर्खरू रहेंगे यकिन और रवान की कैफित में रहें और जो मामलत आपसे हो सकते हैं वह आप उसे डिसकस करके कीजिए इन्शालला वहकुमे खुदा बफ़जले ताला अगले जुम्हे को भी मैं आपके पास हाजिर हूंगा और नेक्स टॉपिक क्या है नाज़ीन मेरा है जो नहीं एक यह कीजिएगा गोष्ट बकराईद आने वाली उसके मताबिक कुछ टॉपिक लेकर आईगा लेकर रहेंगा हुसन और सहित क्या है निजाम हजम क्या हुआ है और बकराईद को आप बहतीन तरीके से कैसे एंज्वाइग कर सकते हैं आप बेशक एक किलो गोष्ट खा जाईए और इसको डेजस्ट कैसे करना है और अगले जुम्हे को देखिएगा इसको किस तरीके से आपने मैंने तुफीद होते रहें क्या बात है बहुत शुक्रियों अपना बहुत ख्याल रखना है इन्शाला फिर मिलेंगे उबरते सूरच की तरह अलाफेश